हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में mouse cursor अपने आप मूव कर रहा है तो इसको कैसे fix करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको मैं सबसे पहले प्रॉब्लम दिखाता हूँ। आप प्रॉब्लम ये देखिए, यदि मैं mouse का cursor यहाँ पे रखता हूँ, अब आपको क्या करना है, mouse का cursor छोड़ देना है, तो आप देख रहे हैं अपने आप ये नीचे down चले जा रहे हैं। जहाँ पे मैं पोजिशन सेट करता हूँ उस पोजिशन पे mouse cursor स्टक नहीं होता, यानी रुकता नहीं है, अपने आप ये मूव करता है। आप देख रहे हैं यहाँ पे mouse cursor रखता हूँ तो अपने आप ये मूव कर रहे हैं। ऐसे ही यदि आपके केस में भी इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम आता है तो इसको कैसे fix करना है वो मैं आपको बताता हूँ। इसको fix करने के लिए आपको क्या करना है, mouse का कंट्रोल पैनल ओपन करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा कंट्रोल पैनल, या तो आप यहाँ से क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च पे क्लिक करके आप यहाँ पे सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से कहीं से भी क्लिक करके कंट्रोल पैनल ओपन कर लीजिएगा। ओपन होने के बाद यदि आपके केस में इस तरह से नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके आपको लार्ज आइकन सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके केस में भी इस तरह से दिखना शुरू हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा mouse, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इस विंडो को या तो आप इस तरह से ओपन कर सकते हैं कंट्रोल पैनल में आके, या नहीं तो इस विंडो को ओपन करने के लिए दूसरा तरीका भी है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए मैं क्या करूँ, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। अब आपको क्या करना है, स्टार्ट के ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में एक्सेसिबिलिटी दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा mouse, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा mouse, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा एडिशनल mouse सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। दोनों तरीके में से किसी तरीका से आपको ये वाला विंडो ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा पॉइंटर ऑप्शन, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से यहाँ पे आपके केस में भी ऑप्शन दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले ये चेक कर लीजिएगा, यदि आपके केस में ये इस तरह स्लो मोशन में होगा या नहीं तो फास्ट में होगा, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको नॉर्मल कीजिएगा, यहाँ पे बीच में लेके आइएगा। सबसे पहले इसको नॉर्मल करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यदि आपके केस में ये अनटिक होगा तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क करना है। अब आपको क्या करना है, यदि आपके केस में ये टिक मार्क है तो आपको क्या करना है, इसको यहाँ से अनटिक कर देना है। अब आपको क्या करना है, यदि ये भी टिक मार्क होगा तो इसको अनटिक कीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यदि ये टिक मार्क नहीं है तो आपको क्या करना है, इसको यहाँ पे टिक मार्क कर देना है। इसके बाद ये चेक कर लीजिएगा, यहाँ पे ये टिक नहीं होना चाहिए, यदि टिक है तो इसको भी अनटिक कर दीजिए। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं आपके केस में जो ये प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। मान लीजिए अभी भी आपके केस में ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा डिवाइस मैनेजर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा mouse, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इसके नीचे यहाँ पे लिस्ट ओपन हो जाएगा।
अब आप यहाँ पे देखेंगे तो इसके नीचे mouse का एडेप्टर दिख जाएगा, जितना भी कनेक्टेड होगा सारा एडेप्टर यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, इस एडेप्टर के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अनइंस्टॉल डिवाइस के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद इस तरह से विंडो आएगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे अनइंस्टॉल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से अनइंस्टॉल हो जाएगा। अनइंस्टॉल होने के बाद अब आप देखेंगे तो यहाँ पे mouse काम नहीं करेगा। तो आपके केस में भी इस तरह से mouse काम नहीं करता है तो आपको क्या करना है, mouse को अनप्लग कर देना है, दोबारा आपको प्लग करना है। तो आपके केस में ऑटोमेटिक ये काम करना शुरू कर देगा। चलिए मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, मेरे केस में यहाँ पे mouse काम नहीं करे तो सबसे पहले आपको क्या करना है, mouse को अनप्लग करना है। मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे mouse को अनप्लग कर रहा हूँ और दोबारा यहाँ से इसको प्लग कर देता हूँ। प्लग होने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे ऑटोमेटिक ड्राइवर इंस्टॉल हो चुका है और आपके केस में भी ये mouse काम करना शुरू कर देगा। तो इस तरह से इस प्रॉब्लम को आप fix कर सकते हैं। आपके केस में जो प्रॉब्लम होगा वो भी fix हो जाएगा। मान लीजिए यदि आपके केस में टच पैड है तो आपको क्या करना है, टच पैड का पावर ऑफ करना है, दोबारा ऑन करना है तो भी उसका ड्राइवर इंस्टॉल हो जाएगा। अब मान लीजिए फिर भी आपके केस में ड्राइवर इसका इंस्टॉल नहीं होता है, mouse काम नहीं कर रहे, तो उस केस में आपको क्या करना है, कीबोर्ड से कंट्रोल अल्ट और डिलीट एक साथ आपको प्रेस करना है। प्रेस करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, कीबोर्ड से टैब बटन आप प्रेस कीजिएगा। इस तरह से आप टैब प्रेस कीजिएगा तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, यहाँ पे राइट साइड में आपको सेलेक्ट हो जाएगा, यानी बॉटम में आप देखेंगे तो यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पे आपको टैब दबाना है। टैब इस तरह से प्रेस कीजिएगा तो यहाँ पे आप देखेंगे पावर बटन सेलेक्ट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से लिस्ट ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, एरो से यहाँ पे आप रीस्टार्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा। रीस्टार्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से ये रीस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं आपके केस में जो ये प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम fix हो गया होगा। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.